आप से बात कर बेस्ट एंड फेंटास्टिक रहती है वो सेकंड डे में ग्रोड डाउन होती ही होती है और बैसे भी कल फ्राइडे वर्किंग डे था इसलिए दिन में क्राउड एवरेज ही देखने को मिला लेकिन इवनिंग टू नाइट जबरदस्त भी रही थेटर्स में ना कि सिर्फ अंदर बलकि बाहर भी तो आज बात करेंगे अभी जवान में कितनी कमाई कर ली है आज तीसे दिन में कैसी ग्रोज चल रही है फर्स डे कितनी कमाई करी है टोटल लाइफ टाइम बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना कर सकती है ये मूवी सब जाने के बच कुछी देर में तो वीडियो को उन तक जरूर देखना अगर आप भी जवान मूवी से रिलेटेड लगातार अपडेट चाहते हैं और SRK के डाइहार्ट फैन है तब लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करना तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तो कॉंटेंट इस सूपर अमेजिंग जिया दोस्तो SRK के मल्टिपल रोल देखने को मिलेंगे आपको मूवी में और हर रोल पर जितना फिट बैठना था उतना ही फिट बैठे हैं जिस चीज को ध्यान में रखते हुए SRK ने जबरदस सारे करेक्टर पकड़े हैं इसके साथ सपोर्टिंग कास्टी इस अमेजिंग नयन थारा और दिपिका ने भी जो कंधी से कंदा मिलाकर साथ दिया है SRK का जबरदस्त परफॉर्मेंस दे रखी है उसके बाद प्रिया मनी और सानिया मलोत्रा ने भी जबरदस्त किरदार निभाया है और विलेन मैं फिर कहूंगा इस सूपर अमेजिंग विजज सेतुपती और फकाली वड़ा करेक्टर डिजाइन बाई अटली कुमार और उसके बाद उस करेक्टर में इतनी जान भर देना और डिरेक्टर बाई अटली कुमार इस सूपर फैंटास्टिक बहुत जबरदस्त काम किया है हाँ साउथ के डिरेक्टर है तो साउथ का तरका हमें देखने को मिल रहा है इसमें और जो की बहुत धमाकेदा लग रहा है एक बॉलिवुड और एक साउथ का एक हिंदी और एक साउथ का जो मैसब देखने को मिल ला है और वही मज़ेदार भी लगा मूबी को एच पैन इंडिया रिलीज करा गया है और मूबी ने पहले ही दिन में धमाका काड दिया है बाई गॉड देखो ऐसा होता है ना कि मासबसाला फिल्मों में अकसर स्टोरी लाइन पर जादा ध्यान धिया नहीं जाता है लेकिन जवान में story is the main part साइद अगर ऐसी storyline ना होती तो जवान को ये response भी नहीं मिलता socio-political मुद्दो पर बात उठाए गई है हाँ corruption पर भी बात उठाए गई है इसके साथ किसान के जो सफर बगेरा करते हैं गरीब जो सफर करते हैं उस पर भी बात उठाए गई है बारीकी से फील कराके दिखाए गया है हर एक चीज को कैसे बड़े-बड़े उद्योगपतियों को हजारो करोणों का लोन माफ कर दिया जाता है लेकिन एक किसान को छोटे-मोटे लोन्स में उलजाए रखिया जाता है so this is the amazing part of this movie हम सब अपने आसपास देख रहे हैं जो genuine region है उस पर ही बात उठाई जाती है उसे अमारे सामने solid dramatic way में जुबारा से प्रजेंट किया है जवान मूवी में by God मैं फिर कह रहा हूँ अगर अटली ना होते तो साइज जवान ऐसी ना बन पाती क्योंकि मास मसाला action crime thriller मूवी का हम काफी लंबे समय से देखते आ रहे हैं पर जवान जैसी मास मसाला मूवी नहीं देखी है जह दोस्तो S.R.K के में लीड में और अटली कुमार के direction में लगबग 300 करोन के टोटल खर्चे पर बढ़ने वाली फिल्म जवान को हिंदी, तमील और तैलगू को मिला कर लगबग इंडिया में पहले दिन साड़े 5,000 स्किन्स दी गई थी इसी के साथ Overseas में लगबग 4,000 स्किन्स दी गई थी पहले दिन ही तो टोटल पहले दिन में मूवी को पहले दिन में साड़े 10,000 स्किन्स पर मूवी को रिलीज करा गया था जो कि बॉलिवड हिस्ट्री मां आज तक पहले कभी नहीं हुआ यह रिकॉर्ड भी अपने नाम जवान करके ले गई है बात करते हैं बॉक्स ओपिस कलेक्शन की तो फर्स डे कैसा कलेक्शन रहा फर्स डे हुज कलेक्शन रहा एंड इट मेक्स हिस्ट्री इन इंडियन हिंदी सिनेमा में बाई गॉड हिंदी से 65.5 करोन का कलेक्शन किया था और तमिल और तैलगू से 9 करोन का कलेक्शन रहा अपने पहले दिन में ही और टोटल तीनों लेंग्वेज को मिला गए फर्स डे नेट इंडेन बाक्स ओबिस कलेक्शन 74.5 करोन को टच किया है इजली इसे के साथ इसी के साथ इस साल की जाइंट फिल्म पठान के Day 1 के 57 करोन के कलेक्शन को बुरी तरीके से नकी सिर्फ तोड़ा खदेड भी दिया बिल्कुल पुरे लगभग 15 करोन के आंकडे से खदेडा है इंडिया में साथ में हिंदी से Day 1 के KJF 2 के रिकॉर्ड को भी खदेडा बाहुबली 2 के रिकॉर्ड को भी थोड़ा और ट्रिपल रिकॉर्ड को भी थोड़ा हिंदी से Day 1 के कलेक्शन के मामले में तो हिंदी में जवान नमबर वन पर हो चुकी है अपने ओपनिंग दे में हिंदी से ग्रॉस इंडियन कलेक्शन की बात करें तो फर्स डे 90 करोन का रहा Overseas से आया 39.60 करोड राउंड फिगर में 40 करोन ही होता है Overseas से भी पठान को बीट डाउन कर दिया इस साल की जो जाइंट फिलम थी जिसने हिंदी से भी रिकॉर्ड कलेक्श कर रखा था उसको तो हिंदी में खधेर दिया फिर उसके बाद Overseas से जो कलेक्शन रिकॉर्ड में नंबर वन पर बैठी थी उसे भी खधेर दिया जवान ने तो Overseas के मामले में पठान को बीट डाउन कर दिया जो 37 करोड का होल्ड करके बैठी थी तो टोटल हो जाता है Overseas और Indian Box Office कलेक्शन को मिला कर फिर्स डे का टोटल वर्डबाइब Box Office कलेक्शन 129.60 करोण राउंड फिगर में 130 करोण मान के चलो इसके साथ मोवियों को काफी पॉजिटिव रिव्यू मिलने के साथ साथ फर्स डे में जबर्दस ग्रोथ रही और सेकेंड डे में भी जबर्दस ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है लेकिन फ्राइडे वर्किंग डे होने के बाद भी जबर्दस ग्रोथ हमें देखने को मिली अमेजिंग जया दोस्तों कल एडवांस से ही 22 करोंड के साथ खाता खोलते हुए morning में ही 20% की occupancy के साथ evening to night तक 40 to 45% की occupancy rate के साथ धमाका मचा रही थी फुल house full source दे रही थी night में movie और कल हिंदी से अपने second day में 48 करोंड के collection करते हुए movie ने tamil और telugu से भी अच्छी घमाई की और total तीनो language को collection को मिला के 99 collection second day का 55 करोंड के आसपास टच करा था इसी के साथ पूरी दुनिया से अपने second day में 95 करोंड के आकड़े को टच करने में सफल ली थी movie कल अपने end of the day तक second day का अभी total आकड़ा flexible है क्योंकि कई जगे से रिपोर्ट देखने को नहीं मिली है तो second day में भी 100 करोंड क्रोस किया है कई जगे ये भी बोला जा रहा है तो कल की ही तरह जब second day की officially update full report आ जाएगी तो उस पे अलग से एक separate video बना देंगे जो सिर्ष second day की रिपोर्ट कवर कर इसकी साथ पहले दो दिन में net Indian collection 130 करोंड के आंखड़े को टच करने में सफल नहीं मूबी और पूरी दुनिया से पहले दो दिन में ही 225 करोंड के आंखड़े को अराम से अपने खाते में रखते नजर आई यह जो जवान की दो दिन की collection है यह normally Bollywood movie की lifetime collection होती है और कुछ तो 100 करोंड भी क्रोस नहीं कर पाती है जैसे recently हमने accept आजी की selfie की देखी थी और रनवीर सिंग की सरकस मूबी को देखा था जो 100 करोंड क्रोस भी नहीं कर पाई थी तो दोस्तो it's a big achievement for Hindi cinema जो जवान ने अपने नाम किया है बात करें आज यानी तीसरे दिन में कैसी growth है तो yes आज भी धमाका मचाते नजर आ रही है movie जिया दोस्तो सिर्फ advance से आज 33 करोंड के आंकडे को टच करते नजर आ रही है और morning से ही 42-45% की occupancy rate के साथ सान दार दहार मा रहा है full house full सोच चल रहे है night में आज भी खचाखच theaters भरे हैं तो मैं एक recommendation ये देना चाहूँगा कि अगर आपकी booking confirm नहीं हुई अभी तक तो मच जाना क्योंकि line पे लगे रह जाओगे और कुछ नहीं night के time पे तो कती मच जाना दिन में तो आपको मिल भी सकती है और आज end of the day तक पहले तीन दिन में ही night Indian collection 190 करोण के आखड़े को टच करेगी और पूरी दुनिया से आज भी end of the day तक 110 से 115 करोण के आसपास कमाई करते नजर आ रही है movie और end of the day तक पहले तीन दिन में ही 340 करोण के आखड़े को आज अपने नाम करते दिखेगी जवान जिहां दोस् कर सकती है तो जिस हिसाब की growth है definitely कर सकती है इसी के साथ अब ये आप लोग बताएंगे कि क्या जवान 10 दिन में 1000 करोण टच कर पाएगी या नहीं क्या आपने 10 ही दिनों में ये पठान के 1000 करोण के lifetime collection record को खदेर देगी या नहीं फटा-फट नीचे comment box पर अपनी राय जरू जरू सेर करके जाना और अगर आप लोगों ने movie देख ली है तो आपको movie अभी तक कैसी लगी, villain कैसा लगा और SRK का main character जो सबसे ज़्यादा पसिंदा है लगा आपको वो कौन सा लगा फटा-पट नीचे comment box पर अपना experience जरू सेर करके जाना बाकी movie review और box office से जुड़ी सब अपडेट्स के लिए और Bollywood, Hollywood और South फिल्मों की अपडेट्स के लिए हमार साथ ऐसी जुड़े रहना और अगर चैनल पे नहीं हो तो subscribe जरू करना दूसरा अंगुठे वाला बटन दवा के वीडियो को like जरू करना मिलते अगली वीडियो में जैहिंत